ये स्टोरी ऐसे ही है कि उन दिनों में दादी में एनर्जी होती थी तो नीचे कॉन्फ्रेंस चलता था, ऊपर भट्टियाँ चलती थी, ऊपर नीचे करते रहते थे दिन में तीन चार बारी। तो वो दिन मैं दादी के साथ सारे दिन थी और दादी तो गाड़ी में ईमेल पढ़ती है, खाती है, कुछ पीती है, फ़ोन पे बात करती है, रीडिंग लाइट होती है। हमारे से तो नहीं होता है ये, हमको तो सीधा ही देखना होता है। <laughs> ठीक है, तो वो ऐसा दिन था जो हम तीसरी बारी नीचे जा रहे थे और हम दोनों पीछे बैठे थे, दादी जी ईमेल पढ़ रहे थे और हाथ में कुछ ड्रिंक था फ्लास्क में और हम ऐसे थे साइड में। फिर बीच में दादी ने बोला, अच्छा गोपी तुम नोट पैड निकालो, मैं डिक्टेशन करवाती हूँ। मैंने बोला, मयूरा मैं कैसे करूँ अभी, मुझे तो घबराहट हो रही है। फिर भी मैंने माना, मैंने निकाला और जैसे मैंने शुरू किया लिखने में, मुझे अंदर से बहुत घबराहट शुरू हुई। तो मैंने कुमार को बोला, कुमार गाड़ी रोक लो, फटाफट गाड़ी रोक लो, मुझे कुछ हो रहा है। तो उसने गाड़ी रोक लिया। दादी को तो कुछ नहीं हुआ, वो तो पढ़ती रही और मैं गाड़ी से बाहर निकल गई। श्वास, गहरा श्वास लिया, थोड़ा नींबू का दो तीन ड्रॉप लिया, अपने आप को थोड़ा सेटल ठीक किया। फिर दो तीन मिनट के बाद मैं वापस गाड़ी में बैठ गई। दादी को तो कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। फिर मैं ऐसे धक होकर के बैठी बाजू में, तो फिर दादी मेरे तरफ ऐसे देखने लगी, ऐसे चश्मे नीचे किया, मुझे दृष्टि दिया और बोला, आपको ये नहीं होना चाहिए। बस मैंने हाथ जोड़ लिया। मैंने बोला, कोई और होता आपके जगह पे तो पूछता, आपको एक गिलास पानी चाहिए, आप ठीक हो, थोड़ा हाथ भी फिरा था मेरे पीठ पे, लेकिन आप मुझे ऐसे क्यों बोलते हो कि तेरे को ये नहीं होना चाहिए? आप मेरे से कितने चार गुना बड़े हो, नहीं कितने बड़े हो और मैं छोटी, आपको कुछ नहीं होता है, आप खाते हो, पीते हो, सोते हो, बात करते हो गाड़ी में, आपको कुछ नहीं होता है, पेट का पानी भी नहीं हिलता है, तो मुझे क्यों होता है? जैसे छोटा बच्चा रूठता है ना, <laughs> ऐसे बन गई थी मैं। बहुत मीठा सीन था उस समय। तो दादी हंसने लगी, मैं बताऊं? मैंने बोला हाँ बताओ। तो फिर कहती है, आप लोग छोटी छोटी बातों में टाइम वेस्ट, एनर्जी वेस्ट करते हो। तुम भोजन के समय में क्या बातें कर रही थी, फालतू बातें प्रवीणा के साथ?
सब कुछ नोट किया था दादी ने। हाँ? थोड़ा सा भी वो वाइब्रेशन पहुंचता है ना, देखा जाए तो वाइब्रेशन पहुंचता है। तो मैंने माना ज़रूर दादी, हम आपस में फेमिलियरिटी में थोड़ा आ जाते हैं, ज़्यादा बोल लेते हैं, ज़्यादा कुछ कर लेते हैं, वेस्ट एनर्जी। तो दादी ने बहुत अच्छा जवाब दिया, कहती है देखो जब भी एनर्जी, बोल, कर्म कुछ भी वेस्ट होता है ना, तो वो व्यर्थ का आत्मा के ऊपर बोझा बनता है, सूक्ष्म एक बोझा बनता है, व्यर्थ का बोझा। और वो व्यर्थ का बोझा शरीर के बैलेंस को अफेक्ट करता है, फिर आपको इन छोटी-छोटी बातों में भोगना पड़ता है। ये दादी जी का प्यार था। ऐसे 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 नहीं <laughs> ऐसे नहीं कि बाकी पहना दो बस ठीक हो जाएगा, <laughs> नहीं, बिल्कुल ज्ञान युक्त प्यार, सीधा डायरेक्ट, जैसी है वैसी बात बताती। और मुझे अंदर से इतना प्यार, जैसे दिल भर गया था। मैंने सोचा ये है सच्ची फ्रेंड, ऊपर ऊपर से काम चलाओ कभी नहीं बात करेंगे, सीधी बात बताएंगे। जो आपके पास हिम्मत है पूछने के लिए तो सीधा जवाब मिलेगा। उस समय चलो मैं रूठती और मुझे मैं दादी ने मुझे प्यार नहीं दिया, मूड ऑफ हो जाता, तो मैं क्या सीखती? कुछ भी नहीं। तो ये स्टोरी की बात कर रहे हैं। कितना सीखने को मिलता है जब भी हम खुले दिल से अपनी बात भी करते हैं और हम वो भावना भी रखते हैं। तो फिर मुझे पता चला दादी के प्रकृति के ऊपर क्यों इतना कंट्रोल है, क्योंकि in her life she has a zero waste policy, zero waste. तो सहयोग देता है प्रकृति, आप ही सहयोग देता है।